बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के शुरुआती दो मुकाबलों में भारतीय टीम ने जबरदस्त जीत दर्ज की है और सीरीज में दो जीरो की अहम बढ़त ले ली है। नागपुर में भारतीय टीम ने पारी के अंतर से हराया था ऑस्ट्रेलिया को, तो दूसरी तरफ दिल्ली में दबंगई दिखाते हुए महज तीन मैच, तीन दिन में ही मैच का अपने नाम कर लिया था। अब तीसरा मैच इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाना है। यह मुकाबला होगा एक मार्च से, लेकिन इससे ठीक पहले एक भारतीय क्रिकेटर पर धोखों का पहाड़ टूट पड़ा है। भारतीय तेज गेंदबाज उमेश यादव के पिता Tilak Yadav का नागपुर में निधन हो गया है। वो चौहत्तर वर्ष के थे और इस बीच रिपोर्ट है कि उमेश यादव पिता के निधन के बाद नागपुर लौटेंगे। हालांकि वो टीम का हिस्सा जरूर थे, लेकिन शुरुआती दो मुकाबलों में उन्हें मौका नहीं मिला था। उन्होंने अपना आखिरी मुकाबला बांग्लादेश के खिलाफ दो हज़ार बाईस में खेला था। उमेश यादव को इंटरनेशनल क्रिकेटर बनाने में Tilak Yadav की अहम भूमिका थी। उत्तर प्रदेश में वो जन्मे थे, लेकिन कोयले की खदान में वो नौकरी करते थे, इसकी वजह से वो नागपुर शिफ्ट हुए। नागपुर में उन्होंने बेहद कम सैलरी में जो है उन्होंने गुजारा किया और अपने बेटे के सपनों को पूरा किया, इंटरनेशनल क्रिकेटर बनाया। और उनकी एक चाहत थी कि बेटा सरकारी नौकरी करे, लेकिन उमेश यादव ने कोशिश भी की थी, लेकिन वो सपना पूरा नहीं हुआ। किस्मत तो कुछ और थी। उमेश यादव को इंटरनेशनल नेशनल क्रिकेटर बनना था। उन्होंने क्रिकेट की शुरुआत की, प्रैक्टिस करना शुरू किया। बाद में विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन की ओर से वो डोमेस्टिक क्रिकेट में शामिल हुए। बाद में दो हज़ार ग्यारह में उन्होंने अपने इंटरनेशनल करियर का आगाज़ किया और उमेश यादव, जिन्हें वो प्यार से बबलू कहते थे, इंटरनेशनल में छाया रहा। आईपीएल में तमाम सुरमा बल, बल, बल्लेबाजों को आउट किया। और इस बीच यह खबर काफ़ी दुखद है, उमेश यादव के लिए पर्सनल लॉस है और team india भी इस दुख में उनके साथ शामिल होगी। नवभारत टाइम्स ऑनलाइन के लिए नित्यानंद पाठक की रिपोर्ट।